लास्ट video में मैंने बताया था कि किस तरीके से आप करेंसी मार्केट में option selling भी कर सकते हो, बट काफ़ी सारे लोगों के ना क्वेश्चन थे, या तो वो नए हैं या उनको पता ही नहीं है कि इंडिया के अंदर हम लोग option selling भी कर सकते हैं किसके अंदर, forex market में। अब देखो कंफ्यूज मत होना, आप लोग कंफ्यूज हो रहे हो शायद इस वजह से आपको ये बातें नहीं पता कि forex market जो हम बात कर रहे हैं इंडियन मार्केट के अंदर, उसको क्या बोलते हैं, उसको हम लोग करेंसी मार्केट बोलते हैं। और करेंसी मार्केट में दोनों चीज़ें की जा सकती हैं, फ्यूचर मार्केट में भी वर्क किया जा सकता है, इसी के साथ साथ हम लोग यहाँ पे ऑप्शंस में भी वर्क कर सकते हैं। अब ऑप्शंस जो होंगे कैसे काम करते हैं आपको पता होना चाहिए कि ऑप्शंस के अंदर हम बोल सकते हैं कि किसमें जीतने के चांसेस ज़्यादा हैं, किसमें जीतने के चांसेस कम है, ये बात समझो। इंटरनेशनल forex market की बात करें तो वहाँ पर आप अगर काम करते होंगे, लाइक देखा होगा आपने, लाइक octafx हो गया, आपने देखा होगा एक्सनेस होगा, बहुत सारे ऐसे आपके कबाना कैपिटल, बहुत सारे ऐसे ब्रोकर्स होंगे जो आपको वहाँ पे काम करने की परमिशन देते हैं। बट आपको क्या पता है वहाँ पे फ्यूचर प्राइस नहीं होता, वहाँ पे ऑप्शन भी नहीं होता, वहाँ पे तो केवल एक प्राइस है जिसको आप फॉलो कर रहे हैं, जिसके अंदर आप बाय ट्रेड भी डाल रहे हैं और जिसके अंदर आप सेल ट्रेड भी डाल रहे हैं। तो वहाँ पर ये फ्यूचर एंड ऑप्शन वाला कंडीशन भी इंप्लीमेंट होता ही नहीं है। तो इंटरनेशनल forex को मैं यहाँ पे नहीं कराता हूँ, हम लोग जो काम कर रहे हैं इंडियन मार्केट में काम करने की कोशिश कर रहे हैं। तो यहाँ पे कुछ कॉन्सेप्ट समझ लीजिए। जब हम करेंसी मार्केट, इंडियन मार्केट की बात कर रहे हैं तो यहाँ पे क्या-क्या चीज़ें हो सकती हैं। यहाँ पे सबसे पहली चीज़ आप क्या कर सकते हो, आप फ्यूचर के अंदर काम करते हुए दो कंडीशन इंप्लीमेंट कर सकते हो। पहली कंडीशन, हम फ्यूचर में बाय करके चल सकते हैं लॉन्ग टर्म के लिए। सेकंड कंडीशन, हम फ्यूचर को सेल करके चल सकते हैं। क्लियर? इसके बाद में जो सेकंड कंडीशन यहाँ पे आती है कि सेकंड टाइप क्या है, ऑप्शंस की बात की जाती है। अब यहाँ पे फ्यूचर्स में तो आप बाय और सेल करके चल सकते हो, उसी के कंपैरिजन के साथ में हम ऑप्शन के अंदर फोर टाइप के वर्क कर सकते हैं। पहली हम चीज़ क्या कर सकते हैं, हम कॉल को, लाइक दो तरीके के ऑप्शन होते हैं, कॉल एंड पुट, इनको भी दो तरीके से बांटा जाता है। जैसे कॉल को बाय करके चलना, सेकंड कंडीशन क्या हो जाती है, कॉल को सी को सेल करके चलना। थर्ड कंडीशन क्या हो जाती है, हम पीई को बाय करके चलते हैं। फोर्थ कंडीशन हो जाती है, हम यहाँ पे पीई को सेल करके चलते हैं। ये सारी कंडीशंस के साथ ही हम लोग करेंसी मार्केट में वर्क कर सकते हैं। इसी के साथ ये बात ध्यान रखो, फ्यूचर किस किस के अंदर होता है, टोटल सेवन पेयर हम लोग यहाँ पे अलाउ कर रहे हैं इंडिया के अंदर जो काम किया जाता है आरबीआई की तरफ से। बट हम लोग केवल और केवल किस में काम करना चाहते हैं, यूएसडी आईएनआर के अंदर। रीजन बड़ा सिंपल सा है, फ्यूचर के अंदर आप चाहो तो दूसरे पेयर में भी काम कर सकते हो जो बाकी छह पेयर बचे हुए हैं। बट ऑप्शंस की जब बात की जाती है, सोते सोते पैसे कमाने की बातें की जाती है, उस कंडीशन में केवल और केवल यूएसडी आईएनआर के अंदर ही इतना वॉल्यूम अवेलेबल होता है ताकि आपके ऑर्डर वहां पे एग्जीक्यूट हो पाए। आप कहोगे ऐसा क्यों, एक ही चीज़ के अंदर काम करना पड़ेगा? भाई मैं तो आपको सिंपल सी बात बोलना चाहूँगा यार, आपको पैसे कमाने हैं या फिर आपको मल्टीपल टारगेट करना है कि मैं ये भी करता हूँ, मैं वो भी करता हूँ। और एक बात ध्यान रखना, जो सब कुछ करता है ना, जो सब कुछ करता है वो कुछ भी नहीं करता है, ये रियलिटी आ जाती है। तो इस वजह से आपको ये बात ध्यान रखनी है कि मुझे क्या चीज़ें करनी है। अब यहाँ पे फ्यूचर की बात करें तो फ्यूचर में हम लोग क्या करते हैं, बाय ट्रेड तो हमेशा कंटिन्यू रहनी चाहिए, हमारे यहाँ पे काउंटर ट्रेड के साथ गेम प्ले करना होगा। ठीक, पहला कंडीशन फ्यूचर के साथ में प्ले किया जा सकता है। दूसरी कंडीशन हम क्या कर सकते हैं, फ्यूचर को लाइक कह सकते हो ऑप्शंस के साथ हेज किया जा सकता है, ऑप्शन को ऑप्शन के साथ हेज किया जा सकता है। ये काफ़ी सारी चीज़ें हम यूज़ करके एक अच्छा खासा रेवेन्यू जनरेट कर सकते हैं। रीज़न बड़ा सिंपल सा है, यहाँ पर आप नोटिस करोगे अगर हम फ्यूचर की बात करें या फिर ऑप्शन की बात करें, मैं अगर आपको निफ्टी और बैंक निफ्टी की एक छोटी सी पिक्चर दिखा दूं ना अगर कि भाई निफ्टी के अंदर और बैंक निफ्टी के अंदर जब काम करते हैं तो यहाँ पर हम लोगों के साथ प्रॉब्लम कहाँ पे आती है? प्रॉब्लम आती है सबसे बड़ी फंड के साथ। हमारे पास में इतना फंड अवेलेबल नहीं हो पाता कि हम उन चीज़ों को फ्यूचर में बाय करके चल सकें या फिर सेल करके चल सकें। क्यों? यहाँ पे निफ्टी को करोगे तो तीन महीने आगे के कॉन्ट्रैक्ट नोट में काम कर सकते हो। सेम बैंक निफ्टी की बात करोगे तो यहाँ पे भी तीन से चार महीने के आगे का काम कर सकते हो। ध्यान रखने की बात है, करेंसी के अंदर भाई मेरे दस महीने बारह महीने आगे तक के कॉन्ट्रैक्ट नोट में लाइक आप काम कर सकते हो, बाय करके भी चल सकते हो, सेल करके भी चल सकते हो, फंड की कोई प्रॉब्लम नहीं आती। इस कारण हम लोग यहाँ पे जो हमारा रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट काउंट होता है वो काफ़ी ज़्यादा हाई काउंट हो जाता है। ये चीज़ क्लियर कर लो अगर आप ऑप्शन में काम करना चाहते हो ना करेंसी मार्केट के अंदर, तो ये कॉन्सेप्ट पहले ही क्लियर होने चाहिए कि ऑप्शन में भी पैसा बनता है। लोग यहाँ पे पैसा बनाते हैं बट आपको बनाना नहीं आता। क्यों? आपने कभी इसके अंदर ट्राई ही नहीं किया। क्योंकि कुछ ऐसे क्वेश्चन जो कह सकते हो बहुत ही बहुत ही बेसिक होते हैं कि हमें ऑप्शन बाइंग करनी चाहिए, option selling करनी चाहिए। इसके ऊपर मैंने मल्टीपल वीडियोज भी बनाई हुई हैं, बट फिर भी आपके माइंड में अगर ये क्वेश्चन है कि मैं ऑप्शन बायर बन के पैसा कमाना चाहता हूं, मेरे भाई आप गलत जगह पे आ गए हो। ऑप्शन बायर की जेब में पैसा ज्यादातर टाइम जाता ही जाता है और ऐसे जाता है कि उस बेचारे को तो पता भी नहीं लगता कि किस तरीके से मेरे कह सकते हो अकाउंट से पैसा धीमे धीमे निकलता जा रहा है। मेरे पास जो मैक्सिमम क्लाइंट आते भी है ना बेचारे जिनको नुकसान हुआ होता है, वो निफ्टी बैंक निफ्टी में नुकसान करा के बैठे होते हैं। कभी भी ऐसा कोई इंसान काउंट नहीं होता जल्दी से कि वो उसको इक्विटी में नुकसान हुआ, कि उसने बेसिकली ऐसा किया था ऐसा हो गया। एक्चुअल में लोगों ने यहाँ पर पूरी की पूरी एक पिक्चर क्रिएट कर रखी है कि हम लोगों को जो काम करना है, सबसे पहली बात है हम ऑप्शन बाइंग करके पैसा कमा सकते हैं। ऑप्शन बाइंग करके पैसा कैसे बना सकते हैं? हजार रुपये लगाएंगे और हजार रुपये से सीधा दो हजार कमाएंगे। तो भाई आप खुद सोचो, किसी जगह पर हजार से दो हजार कमाने वाला काम है, हंड्रेड परसेंट का रिटर्न आपको विद इन डे या फिर within two days three days मिलने वाला है। क्या वो कंडीशन में आप उसको जेन्युइन मानते हो? क्या आपको लगता है कि हर बार जब भी आप ट्रेड डालोगे देन आप प्रॉफिटेबल काउंट होंगे? जी नहीं। ऑप्शन बाइंग की कंडीशन बड़ी बुरी है। बुरी क्यों है? क्योंकि यहाँ पे जीतने के चांस मेरे भाई केवल थर्टी थ्री परसेंट बच जाते हैं, हारने के चांसेस यहाँ पे सिक्सटी सिक्स परसेंट है। और लोग फिर भी यहाँ पे काम पता है क्यों करते हैं? क्योंकि उनको तो दिख रहा है कि हजार रुपये ही दाव पे लग रहे हैं, तो भाई हजार या तो जाएंगे या फिर हजार वापस प्लस करके टू थाउजेंड बन के हमारे हाथ में आएंगे। यही तो कॉन्सेप्ट होता है। यहाँ पे हारने के चांसेस ज़्यादा क्यों हैं वो भी मैंने बताया था कि अगर आपने कोई भी ऑप्शन को बाय करने की कोशिश की है और मार्केट में कंडीशन ये है कि मान लो मैंने बोला कि भाई मार्केट ऊपर जानी चाहिए, इस वजह से मैंने कॉल को बाय कर लिया, सीई को बाय कर लिया, अब आपको प्रॉफिट कितना होगा, कहाँ से होगा? मान लो आपने ट्वेंटी पॉइंट की सीई को बाय कर लिया किसी भी प्राइस की, यहाँ पे ट्वेंटी पॉइंट, तो मान लीजिए अगर ये यहाँ से साइडवेज खड़ा हो जाता है, उस कंडीशन में भी मेरे भाई आपको यहाँ पे लॉस हो गया।
ये नीचे गिर जाता है तो तो आपको और जल्दी लॉस होगा, फिर तो आप पहले ही भाग जाओगे निकल के। तीसरी कंडीशन में पहले यहाँ पे ध्यान रखो, नीचे गिरा तब भी लॉस, साइडवेज गया तब भी लॉस, अगर मार्केट ऊपर चली भी गई तो आपको ही ध्यान रखना है कि ऑप्शन बाइंग जो आपने की थी ना, जो प्रीमियम आपने पे किया था, उतने पॉइंट तक उसको ऊपर जाना चाहिए, उसके बाद जितना ऊपर जाएगा वहां प्रॉफिट गेन होगा। ये तीन कंडीशन में से आप देखोगे तो मैक्सिमम आप हार रहे हो, यहाँ पे भी आप हार रहे हो, यहाँ पे भी आप हार रहे हो और यहाँ पे भी हार ही गए ना, कुछ प्रॉफिट तो हुआ नहीं, तो यहाँ पे भी लॉस ही काउंट हुआ कि पूरे महीने पैसा लगाया फिर भी कुछ नहीं मिला। जीतने के चांसेस केवल एक ही हैं। अब इसको बिल्कुल अपोजिट कर दो तो वहां पर ऑप्शन सेलर जो होता है ना, वो इंसान पैसा कमा पाता है। और option selling करने के लिए लोग क्यों डरते हैं? लोगों को बताया जाता है कि भाई यहाँ पे तो अनलिमिटेड रिस्क होता है। मैं कहता हूँ पोपट काटा जाता है क्योंकि लोगों को बेचारों को बताया ही नहीं गया। सोचो मैं यहाँ पे बैठा हूँ, मैं एक इंजीनियर हूँ और अगर मुझे कोई डॉक्टर बोले आप भाई अंदर ऑपरेशन करने चलते हैं, मैं कैसा फील करूंगा? भाई मेरे बस की बात नहीं है। सेम चीज यहाँ पे आ जाती है। हमें कभी ये बातें बताई नहीं गई कि ऑप्शन बाइंग क्यों करनी चाहिए, option selling क्यों करनी चाहिए, क्योंकि जो बड़े प्लेयर्स होते हैं असली पैसा वही कमाते हैं। अभी सेबी की रिपोर्ट के कारण भी आप देखोगे ना तो सेबी खुद ही चाहता है कि बड़े प्लेयर पैसा कमाए। क्यों? आप आम जनता का पैसा जो होता है ना बैंक में रखा रहता है, वो कहाँ जाता है? म्यूचुअल फंड्स के पास में, डीआईएस के पास में, तो वो लोग पैसा कमाए। सेबी भी यही चाहता है। इस कारण उन्होंने क्या किया हुआ है, ऑप्शन बाइंग करना बहुत ही ज़्यादा ईजी बना दिया कि बस केवल प्रीमियम पे करो और टेंशन मत लो भाई, पैसा डबल हो जाएगा। और option selling को कॉम्प्लिकेटेड बना दिया। यहाँ पे लोग क्या है, यहाँ पे इंट्रिंसिक वैल्यू भी देखेगा, प्लस यहाँ पे टाइम वैल्यू भी देखेगा, प्लस यहाँ पे देखेगा ट्रेंड क्या है क्या नहीं होगा। ये सारी चीज़ें देखने के बाद में option selling में काम किया जाता है। प्लस यहाँ पे एक चीज़ और जोड़ दी गई, आपको यहाँ पे एक्स्ट्रा फंड की रिक्वायरमेंट पड़ती है। निफ्टी बैंक निफ्टी में कोई भी इंसान अगर ऑप्शन में काम करता है ना, उसको पता होगा कि अगर उसके पास में 10 लाख का फंड है ना, 10 लाख के ऊपर भाई महीने के वो 30 से चालीस हज़ार रुपये भी अगर निकाल लेता है तो एक बहुत बड़ा रिटर्न मानता है वो। ठीक है, क्यों मानता है, रीजन है उसके पीछे, क्योंकि वहां पे जो हमें ट्रेड लेने के लिए पैसा देना पड़ता है ना, वो बहुत ज्यादा देना पड़ता है। बट अगर यही 10 लाख के अंदर मैं बात करूं इंडियन मार्केट में जो लीगल वे में आरबीआई अप्रूव्ड प्लेयर होते हैं उनके अंदर हम काम करें, प्लस सेबी रजिस्टर्ड ब्रोकर के साथ काम करें, 100% लीगल वे में आपका पैसा 100% सेफ रहने वाला है। उस कंडीशन में आप क्या कर सकते हो, अगर 10 लाख का फंड है और आप चाहते हो भाई मेरा 10 लाख पे कितना निकल सकता है, तो मैं आपको खुल्लम खुल्ला एक एडवाइस दूंगा कि 10 लाख से केवल 2 लाख रुपीस के फंड को यूज करो। 2 लाख रुपीस के फंड को यूज करते हुए मैं आपको बस इतना बोल सकता हूं कि आपको नुकसान होने की प्रोबेबिलिटी ना बहुत ही कम हो जाएगी। हो सकता है किसी महीने आपको कोई प्रॉफिट ही ना दिखाई दे, आपको प्रॉफिट्स ना दिखाई दे, बट मैं ये कह सकता हूं कि लॉस में जाने के चांसेस ना बहुत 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 कम है। क्यों कम है? क्योंकि आप यहाँ पे रिस्क मैनेजमेंट कर रहे हो। कैसे कर रहे हो समझाता हूँ। आप यहाँ पे मनी मैनेजमेंट कर रहे हो, कैसे भाई 20% फंड से ज़्यादा मैं यूज़ नहीं करूंगा। आप कहोगे ये कैसी बेवकूफ़ों वाली बातें कर रहे हो, फंड है हमारे पास फिर भी हम 20% से ज़्यादा यूज़ नहीं करेंगे। तो ध्यान रखना, हमें ये फंड को बांट के चलना है। बांट के चलने का मतलब है अगर 10 लाख का फंड है देन डेफिनेटली आप क्या कर सकते हो, 50 लॉट के अंदर काम कर सकते हो। 50 लॉट का मतलब हो जाता है कि भाई यहाँ पे कह सकते हो वन लाख रुपीस की हमें टोटल रिक्वायरमेंट होगी अगर हम 50 लॉट में बाय या सेल करना चाहते हैं। स्पेशली मैं बात कर रहा हूँ यूएसडी आईएनआर की, क्योंकि मैं खुद इसमें काम करता हूँ ज्यादातर। सिंपल सी बात है, ऐसा नहीं मुझे निफ्टी बैंक निफ्टी में काम करने में कोई दिक्कत है, दिक्कत यह है कि भाई मुझे रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट मेरे पैसे पर ज्यादा मिल रहा है तो मैं वो काम करना पसंद करूंगा, या फिर वो काम करना पसंद करूंगा जिसके अंदर लोग नुकसान करा रहे हैं और मैं देख रहा हूं कि लोग वहां पे ऑप्शन बाइंग करके लुट रहे हैं, लुट रहे हैं एक्चुअल में, वो खुद को खुद पता नहीं लग रहा है कि अकाउंट से भाई एक लाख का अकाउंट था, कैसे सत्तर हजार रह गए, कैसे साठ हजार रह गए। ये आपके साथ भी हो रहा होगा अगर आप नए हो और ऑप्शंस के अंदर घुस गए हो निफ्टी बैंक निफ्टी के, देन डेफिनेटली वहां पे चढ़ावा चढ़ना कह सकते हो बहुत ज्यादा ईजी हो जाता है, क्योंकि कमा तो कोई और ही रहा है ना, बड़ा प्लेयर कमा रहा है और बड़े प्लेयर के पास पैसा होता है, तो पैसा जिसके पास होता है वो सिंपल सी बात है अपने आप को मार्केट में बचा बैठता है। ये बात ध्यान रखना। वन लाख रुपीस का फंड यूज हुआ, अभी भी हमारे पास में देखा जाए तो वन लाख रुपीस हमारी लिमिट के हिसाब से एक्स्ट्रा पड़ा हुआ है, ठीक है, उसको अभी यूज नहीं किया। तो फिफ्टी लॉट की बात करें तो पता है कितना बड़ा अमाउंट बैठ जाता है। फिफ्टी लॉट का मतलब हो जाएगा कि यहां पर अप्रोक्स फोर्टी लाख रुपीस का, फोर्टी लाख रुपीस का प्रोडक्ट आप खरीद बेच रहे हो, जो उस पर मूवमेंट होगी वो फोर्टी लाख के ऊपर होगी। उस कंडीशन में हम यहाँ पे इसको मैनेज कर सकते हैं। क्यों कर सकते हैं? अभी भी हमारे अकाउंट में एट लाख रुपीस का फंड यहाँ पे अवेलेबल है और बहुत ही ईजी वे में हम इसको मैनेज कर लेंगे। अगर कोई नुकसान होता भी है देन कंटिन्यू इसको मैनेज किया जा सकता है। बट यही काम अगर हम निफ्टी बैंक निफ्टी की बात करें तो नॉट पॉसिबल, बिकॉज यहाँ पर तो आपको इतना लीवरेज भी मिल रहा है, प्लस आपको सेफ्टी मिल रही है। मॉर्निंग में जब आप सुबह सुबह देखते हो ना, सुबह मार्केट खुलती है सुबह नौ बजे, तो मैं कई video में बता भी चुका हूं, जो हमारा पैसा होता है ना, जो हमारे बैंक में रखा होता है, उसी पैसे के ऊपर एक्चुअल में हम लोग ट्रेड कर रहे हैं। आप कह रहे हो कैसी बातें कर रहे हो, जी हाँ, अगर आज रुपये की वैल्यू 82 है और वो 82 से 82.20 हो जाती है तो कॉमन सी बात है, इसका मतलब क्या है, हमारे रुपए की वैल्यू गिर गई। तो हमारे बैंक में जो पैसा रखा हुआ था ना, जो हमने एफडी करा रखी है या फिर हमारे बैंक की कॉपी में लिखा हुआ है दस लाख रुपए अकाउंट में रखे हैं, भाई उनकी वैल्यू चुपचाप गिर गई और आपको पता भी नहीं लगा। ये बात ध्यान रखना। तो हम लोग जो काम कर रहे हैं ना, सारा ये तामझाम जो आप देख रहे हो, option selling, future buying, future selling, ये सारी चीजें जो कर रहे हैं, ये एक्चुअल में हमारा जो पैसा बैंक में रखा है उसमें डेली फ्लक्चुएशन आता है, ये उसी के ऊपर हम लोग गेम प्ले कर रहे हैं। इस चीज को क्लियर कर लेना और ये चीज गेम कभी भी बंद नहीं होगा, इस कॉन्सेप्ट को क्लियर कर लो। और ऐसा भी नहीं होने वाला है कि आज 82 का प्राइस था तो कल को वो 72 चला गया। इससे पता क्या होगा, हर इंसान लाइक हमारा सीएम, पीएम, डीएम, हर एक आम रिक्शा वाला, एक हर बंदा, उसके पास पैसे तो होते ही है ना, कुछ भी पैसे होंगे, चाहे वो सौ रुपए भी रखता है, उस सौ रुपए की वैल्यू भी डेली फ्लक्चुएट होती है। आपको लग रहा है मैंने अपने पांच लाख रुपए बैंक में रखे हुए हैं, मेरी तो कॉपी में एंट्री हुई है, बट हम यहाँ पे उन्हीं के ऊपर ही मेरे भाई गेम प्ले कर रहे हैं। ये बात ध्यान रखो। तो मार्केट जब खुलती है फ्लक्चुएशन होता है, वो फ्लक्चुएशन मेरे पैसे, आपके पैसे और सबके पैसे जो है ना, उनके फ्लक्चुएशन के कारण होता है और हम यहाँ पे गेम प्ले कर रहे हैं उन्हीं पैसों के अंदर। Option selling करने का कारण क्या है, मैंने पहले भी बोला हुआ है भाई, Option Selling में जीतने के चांसेस, Option Selling बात करें, जीतने के चांसेस बहुत ज्यादा हाई हो जाते हैं। अप्रोक्स 66% चांस तो मैथ बताता है कि तुम जीत जाओगे।
33% चांस है भाई तुम हार जाओगे। अब कोई बच्चा भी होगा ना, उसको मैं बोलूंगा बेटा क्या करना पसंद करोगे, 33% वाला काम करना पसंद करोगे जिसमें जीतने के चांस 33% है, या फिर 60% वाला करना चाहोगे। आई थिंक अगर उसने फिफ्थ क्लास भी पास कर रखी होगी ना, 66% वाला ही बोलेगा कि भाई मैं तो यही करना चाहूंगा। यही चीज मैं आपको बोलना चाहता हूं, जब आपको दिख रहा है कि इसमें जीतने की प्रोबेबिलिटी ज्यादा है। अब प्रॉब्लम क्या थी, अब मैं आपकी प्रॉब्लम को सॉल्व करने की बात करता हूं। प्रॉब्लम यह थी कि आपके पास इतना फंड अवेलेबल नहीं हो पाता कि आप इसके अंदर काम कर पाए, आपके पास इतना फंड अवेलेबल नहीं हो पाता कि आप इसको फ्यूचर के साथ हेज कर पाए, आपके पास इतना भी फंड अवेलेबल नहीं हो पाता कि मैं यहाँ पे 20 30 50 लॉट में काम कर पाऊं। मैं कहता हूं 5 लॉट में कर लो, मना कौन कर रहा है। आपको पैसा कमाने का रास्ता पता लगना चाहिए। अगर आपको ये पता लग गया कि मैं 5 लॉट में करके प्रॉफिट गेन कर रहा हूं, एक महीना किया, 2 महीना किया, 3 महीना किया, 6 महीना किया, 8 महीना, 10 महीना, 1 साल, भाई मैं भी तो मेहनत कर रहा हूं, सभी करते हैं ना, और मेहनत तो करनी पड़ेगी ना। तो अगर आपके पास अभी पैसा कम है तो 5 लॉट से करके देख लो। क्यों देख लो? क्योंकि आपको ये चीज पता होनी चाहिए कि मेरे पास एक ऐसा इनकम सोर्स अवेलेबल है जहां पर मैं अपना अच्छा परफॉर्मेंस दे सकता हूं। मैं पहले भी एक बार बताया था कि अगर मुझे बेसिकली स्केटिंग करने दी जाती तो मैं स्केटर बनता, सिंपल सी बात है। मुझे पैराग्लाइडिंग करने दी जाती तो मैं शायद उसका टीचर बनता, क्योंकि वो चीज़ मुझे ज़्यादा एक्साइटेड करती है, हाँ यार अच्छी चीज़ है। बट ट्रेडिंग की बात की जाए, ट्रेडिंग हमारे पेरेंट्स या फिर हमारे आसपास के लोग करने नहीं देते, क्योंकि ट्रेडिंग करना गैम्बलिंग माना जाता है और उनको पता होना चाहिए कि पुराने जमाने से ही लोग ट्रेडिंग करके ही पैसा कमाते हैं। भाई सिल्क रूट पता होगा, इतने सारे रूट्स ही होते हैं। यहाँ होता क्या था, व्यापार, और यहाँ पर हम क्या कर रहे हैं, व्यापार। सिंपल सी बात है, बस सामने प्रोडक्ट नहीं दिखाई दे रहा है, ये चीज समझने की हो जाती है। नॉर्मल लाइफ में अगर आप कंपनी शुरू करना चाहते हो तो भाई करोड़ों की इन्वेस्टमेंट चाहिए होती है। यहाँ पे चाहिए होती है कुछ नहीं चाहिए होती, यहाँ पे आपको सोच चाहिए होती है कि हाँ मैं ये चीज करना चाहता हूँ या फिर ये चीज मैं नहीं करना चाहता हूँ। देखो दो में से एक ही चीज होगी ना, या तो आप करोगे या नहीं करोगे। नहीं करोगे किसी को कोई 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 फर्क नहीं पड़ता, करोगे आपकी ही लाइफ पे फर्क पड़ने वाला है कि मुझे एक नई चीज सीखने के लिए, लर्न करने के लिए मिली कि यार ये Option Selling किस बला को बोलते हैं। इससे आम जनता को दूर रखा जाता है, कारण है उसके पीछे। आम जनता अगर Option Selling करना चालू कर देगी तो मेरे भाई ऑप्शन बाइंग करेगा कौन? और जब पता है ऑप्शन बाइंग के अंदर नुकसान होता है तो नुकसान झेलेगा कौन? जनता के अंदर बांट दिया गया। सोचो हजारों जनता है और किसी को पांच सौ पांच सौ का नुकसान हो गया, कोई दिक्कत की बात नहीं। असली गेम है ये, पांच सौ पांच सौ का नुकसान हुआ तो प्रॉफिट किसके पास गया? प्रॉफिट गया मेरे भाई वो बड़ा प्लेयर जो यहाँ पे जानता था इस बात को, जिसने मैथमेटिकल कैलकुलेशन को देखते हुए काम किया था कि मैथ मेरे साथ है या मेरे अगेंस्ट है। सिंपल सी चीज आती है। अब ये चीजें लोगों को समझाना ना बहुत मुश्किल हो जाता है, क्योंकि ना तो ये चीजें किसी कॉलेज में बताई जाती, ना ये चीजें किसी एजुकेशन लाइक कह सकते हो यूनिवर्सिटी में बताई जाती। ये चीजें वहां पे बताई जाती है जहां पे सच में लोग सच में Option Selling को फोकस करते हैं। हेज फंड होता है ना, आपको पता होना चाहिए हेज फंड सोते सोते पैसा कमाता है। क्यों कमाता है? बिकॉज जब तक यहाँ पे ऑप्शन बाइंग की तरफ लोग खड़े रहेंगे ना, वो लालची लोग खड़े रहेंगे कि भाई लालच करना है। देखो सब लालची नहीं होते, मैं फिर मानता हूं इस बात को। क्यों? लालच में कुछ लोग होते हैं और कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनका कहना यह है कि भाई मेरे पास प्रॉब्लम पता है क्या है, उनको पता है बेचारों को कि ये ऑप्शन बाइंग में नुकसान हो रहा है, उनको रिजल्ट दिख रहा है, ठीक, उनको रिजल्ट दिख रहा है, बट उनके पास प्रॉब्लम है फंड की, फंड अवेलेबल नहीं है, इस कारण वो बेचारे चाहते हैं यार कुछ तो ऐसा हो जाए, तो उस कंडीशन में भाई वहां पे उनके लिए प्रॉब्लम सामने निकल कर आती है। ये बात ध्यान रखो। मैं यहाँ पे आपको बता देना चाहता हूँ, option selling के अंदर सोते सोते पैसे बनते हैं और ये चीज़ आपने कभी फील यूं ही नहीं की, क्योंकि निफ्टी बैंक निफ्टी बैंड बजा के रखती है, निफ्टी बैंक निफ्टी में काम करना बहुत मुश्किल हो जाता है। यहाँ पे option selling में जीतने के चांसेस क्यों ज्यादा होते हैं, समझे आप ये चीज़ समझो। मान लो कोई चीज़ हंड्रेड रुपीज़ की है मेरे भाई, मैं आपको बोलता हूँ कि हंड्रेड ट्वेंटी से ऊपर नहीं जानी चाहिए, मेरा एक्सपेक्टेशंस थी, चलो जी बहुत अच्छा, मैंने क्या किया हंड्रेड एंड ट्वेंटी की सीई को सेल कर दिया, इसका प्रीमियम मान लीजिए मुझे मिलने वाला है टेन पॉइंट, मुझे यहाँ पे टेन पॉइंट्स मिलने वाला है। अभी मैं यहाँ पे हेज वेज नहीं कर रहा हूँ, हेज करके हम हम लोग इसको सेव कर सकते हैं। लोग कहते हैं ना अनलिमिटेड रिस्क है, कुछ नहीं होता अनलिमिटेड, बेवकूफ बनाते हैं बिकॉज वो चाहते हैं कि आप ना करें, आप ऑप्शन बाइंग करें भाई, वो चाहते ही हैं कि आप ऑप्शन बाइंग करें, डेली डेली दस दस ट्रेड डाले, बीस बीस ट्रेड डाले, उनका एक्सपेक्टेशन ही यही है। कोई नहीं चाहता कि आप वीकली या मंथली बेसिस पे बैठ के चैन से पैसा खाएं। क्यों नहीं चाहें? क्योंकि उनका तो सेलिंग वाला धंधा बंद हो जाएगा ना। सोचने वाली बात है। बड़े प्लेयर क्यों चाहेंगे कि आप भी यहाँ पे option selling करो? वो क्यों कभी आके सड़क पे बताएंगे जी देखो मैंने option selling करके पैसा कमाया, जबकि सबको पता है हेज फंड पैसे कैसे कमाते हैं। असली चीज तो यही है ना। तो यहाँ पे वन ट्वेंटी की मैंने कॉल को शॉर्ट किया, शॉर्ट करने पे मैंने मुझे प्रॉफिट कब कब मिलेगा ये समझना। पहली कंडीशन, अगर हंड्रेड रुपीज पे अभी फ्यूचर का प्राइस था उसका, अगर वो हंड्रेड पे रुक जाता है तब भी मेरे भाई मुझे प्रॉफिट मिलने वाला है, पहला प्रॉफिट। दूसरी कंडीशन क्या होगी, अगर ये नीचे गिर जाता है हंड्रेड से तब भी मुझे ऊपर की कॉल जो है वो जीरो बनने वाली है और मैंने यहाँ पे शॉर्ट किया है तो मुझे प्रॉफिट यहाँ पे भी प्रॉफिट दिखाई देगा। तीसरी कंडीशन, अगर ये ऊपर की तरफ आ भी जाता है और यहाँ पे आ जाता है, ऊपर आने पर भी इसको अगर ये 120 से नीचे रहता है तब भी मैं यहाँ पे जीत जाऊंगा। कितने जीत जाऊंगा? ये 10 पॉइंट मुझे मिलने मिलने हैं। कंडीशन ये है कि अगर ये 120 से ऊपर निकल गया और ये 120 से 130 पर आ गया तो भाई 10 पॉइंट मुझे मिलने थे और वो इन द मनी बन जाएगा। कॉमन सी बात है, मुझे कोई लॉस नहीं होगा। मुझे लॉस चालू होगा जब 130 के ऊपर प्राइस जाना चालू करेगा। और ये कोई इंसान ऐसा थोड़ा ना होगा without hedging position like option selling करेगा, कॉमन सी बात है, ऐसा कोई नहीं करता। लॉजिक्स होते हैं, लॉजिक्स के साथ काम किया जाता है, कब उसको हेज करना है कब नहीं करना है, वो चीज मैनेज की जाती है। तो ध्यान दो, यहां भी तुम जीत गए अगर वो नीचे गिर गया, साइडवेज हो गया तो भी जीत गए, ऊपर बढ़ भी गया 120 तक बढ़ गया तब भी तुम जीत गए, 120 से ऊपर चला भी गया 130 तक भी आ गया तब भी आप जीत गए। तो भाई सोचने वाली बात है, जब जीतने की प्रोबेबिलिटी इतनी हाई दिखाई दे रही है फिर भी हम इसको ना करें तो हमसे बड़ा पोपट कौन होगा? सोचने वाली बात आ जाती है ना। यहां पर देखो खुद कॉमन सेंस लगाओ, अगर मैं इसको बाय करता तो जीतने के चांस कब होते हैं कि भाई मैं कहता हूं 120 से ऊपर जाना चाहिए और 120 छोड़ो उसको 130 से ऊपर जाना चाहिए, मुझे केवल तब प्रॉफिट दिखाई देगा इस पर्टिकुलर जोन के अंदर जब वो 130 से ऊपर निकलेगा। और सब कंडीशन में लाइक साइडवेज हो गया तब भी अपनी बैंड बजनी तय है, नीचे गिर गया तो तो बजनी बजनी है, उसके साथ ही ऊपर आ भी गया और 120 तक भी आ गया तब भी मुझे नुकसान होगा। सोचो यार, इतनी सारी कंडीशंस में हारने की कंडीशन दिखाई दे रही है खुल्लम खुल्ला, और फिर भी इंसान कह रहा है ना जी ना मैं तो ऑप्शन बाइंग करूंगा, option selling कभी नहीं करूंगा। देखो ऑप्शन बाइंग करना ठीक है, बट जो लोग जॉब करते हैं, मैंने देखा, मैंने नोटिस किया, बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो स्टूडेंट्स हैं, भाइयों स्टूडेंट हो ना तो क्यों उड़ता तीर लेना चाहते हो, पढ़ाई करो, पढ़ाई भी करो और इसके साथ साथ Option Selling पे फोकस करो। हफ्ते में एक ट्रेड डालेंगे, बैठ के देखेंगे क्या होगा, या तो प्रॉफिट होगा या लॉस होगा, पहले क्लियर होगा ना, सिंपल सी बात है। ऐसे ही आप जॉब कर रहे हो, आपको कहता कौन है भाई तुम जो डेली डेली ट्रेड करो, बोला किसने डेली डेली ट्रेड करने के लिए? हफ्ते में करो, महीने का करो, छह छह महीने की आगे के कॉन्ट्रैक्ट नोट में करो, दिक्कत क्या आती है? मैं यहाँ पे कुछ ट्रेड ऐसी भी डालता हूँ जो आठ आठ दस दस महीने आगे की होती है। कारण है भाई फाइनेंशियल ईयर में प्रॉफिट आना चाहिए, हमें डेली डेली वाली मजदूरी थोड़ा ना करनी है कि ना जी मुझे तो आज प्रॉफिट ही नहीं मिला। कभी कभी ऐसा भी होता है कोई दिन कोई प्रॉफिट नहीं बना, मेरे पास एक चवन्नी मेरी जेब में नहीं आई, उस कंडीशन में दो चार दिन क्या होता है, दो चार दिन बाद ऐसी चीज होती है, ट्रेड बनती है कि भाई इतने पैसे आ जाते हैं, कईयों की महीने की सैलरी होती है, सोचने वाली बात आ जाती है, पता लगा दस हजार एकदम ट्रेड में निकल गए, हो गई सैलरी बराबर। सोचने की बात है, डिपेंड करता है सोचने की क्षमता के ऊपर। ये चीज करो जिसपे हमें पता हो कि ये कभी बंद नहीं होगी। क्यों नहीं बंद होगी भाई? आम जनता अभी भी यहीं जाएगी, ये बात ध्यान रखना। उनको कितना मैं समझा दूं, कितना कोई समझा दे, जिसके दिमाग में थोड़ी सी बुद्धि होगी वो तो इस कॉन्सेप्ट को समझने की कोशिश भी करेगा, वरना बंदे क्या कहते हैं ऑप्शन, मैं नीचे खुद देखता हूं मेरी video के नीचे, मैं कई बार ऑप्शन बायर को बोलता हूं भाई तुम गलत कर रहे हो, सिंपल सी बात है, गलत क्यों कर रहे हो तुमको पता है फिर भी कर रहे हो। जो मेरे साथ में लाइक मेरी video देख रहा है उसको बोलता हूं मैं, सबको थोड़ा ना बोलूंगा भाई सबके सब ऑप्शन बाइंग छोड़ देंगे, ऑप्शन सेलर बन जाएंगे तो बेचारे ऑप्शन सेलर कैसे कमाएंगे, ये भी दुख की बात है ना, मैं उनके पेट पे लात थोड़ा ना मारना चाहूंगा कि मैं सबको बता दूं, ऐसा कुछ नहीं होने वाला, कॉमन सी बात है। तो जो लोग video देख रहे हैं, काफी लोग क्या करते हैं नीचे कमेंट भी करते हैं, भाई जी आपको खुद ऑप्शन बाइंग करनी नहीं आती तो आप दूसरों को करने नहीं देते। सिंपल सी बात है मेरे भाई, मुझे ऑप्शन बाइंग करनी आती होती ना मैं फिर भी नहीं करता। मुझे दिख रहा है जब मैथमेटिकल कैलकुलेशन 66% चांस है मेरा पोपट कटेगा, 33% चांस है मैं जीतूंगा। मैं ऐसा क्यों जुआ खेलूंगा जब मुझे यहाँ खुल्लम खुल्ला चांसेस दिख रहे हैं कि यहाँ तुम्हें 33% है कि तुम हारोगे और यहाँ दिख रहा है 66% है तुम जीतोगे। पैसे मेरे दोनों में बराबर लग रहे हैं, ठीक समय मुझे दोनों में देना पड़ रहा है, समझ रहे हो। चांसेस मेरे जीतने के इसके अंदर ज्यादा है या इसके अंदर ज्यादा है मुझे दिखाई दे रहा है। अब सब कुछ सामने क्लियर हो और फिर भी मैं बोलूं ना जी मैं तो ना करना, तो मेरे बस का कुछ ना है। मैं सिंपल सी बात यही कहना चाहूंगा, यही चीज आप पे इंप्लीमेंट होती है, आपको सारी चीजें यहाँ पे दिखाई दे रही है, ठीक है। अभी देखा ना मैंने, इसलिए video बनाई मैंने ये। काफी लोग सोच रहे हैं forex market में काम करते हो, forex में तो ऑप्शन होते ही नहीं है। मेरे भाई forex ऑप्शन में नहीं होते, forex में ऑप्शन नहीं होते। कारण है कि हम इंडियन मार्केट में काम कर रहे हैं, यहाँ पे forex में ऑप्शन भी होते हैं और स्पेशली यूएसडी आईएनआर के ऊपर ज्यादा ऑप्शन अवेलेबल होते हैं। जब तक बन रहा है पैसा बनाओ, नहीं करना काम कोई दिक्कत की बात नहीं, अपना बिजनेस जो जमाना चाहते हो वो जमाओ। काफी क्लाइंट ऐसे नेगेटिव भी होते हैं, वो कहते हैं यूएसडी आईएनआर बंद हो गया तो हम क्या करेंगे। अरे भाई कहां से बंद हो जाएगा, 40 साल 50 साल तो चलते हुए इसको अभी तक हो गए, आज तक तो ऐसा कुछ हुआ नहीं। अब अगर बंद हो भी गया, जब तक ये चल रहा है तब तक अपना पैसा इतना छाप लो ना, दूसरे बिजनेस खड़े कर सकते हो। कॉमन सा कॉन्सेप्ट है, पैसा छापने के लिए समय बेसिकली बहुत ज्यादा रिक्वायर्ड नहीं होता। टाइम मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि आपकी सोच कैसी है, आप सोच कैसे रहे हो। एक आदमी यहाँ पे काम कर रहा है सोच कर कि ये लॉन्ग टर्म है, उसको पता है। दूसरा आदमी आते ही पहले कह रहा है क्या मैं पैसा बना पाऊंगा। भाई तुमको खुद से शक है तो तुम कहाँ दूसरों से पूछ रहे हो, सोचो।
आप खुद सोचो ना, आपको खुद यकीन नहीं है मैं पैसा बना पाऊंगा, मेरे पास तो बीस हजार रुपए है। भाई बीस हजार रुपए से देखो कद्दू में तीर तो मारा नहीं जाता। मुद्दा है, ऐसा भी नहीं है कि मैं दम तोड़ दूं ना जी मेरे पे पैसे ही नहीं है। आप अभी भी माइनस में नहीं हो, शुक्र बनाओ। लोग यहाँ पे माइनस दस लाख रुपए, माइनस बीस लाख रुपए, लोन पे पैसा ले रखा है, ये कंडीशन चल रही है। अगर मैं देखूं ना, अगर मुझसे कोई पूछे, ये प्लस ट्वेंटी थाउजेंड वाला बंदा इनसे कई गुना ज्यादा अच्छा है, ठीक, सिंपल सी बात आ जाती है, इनसे कई गुना ज्यादा अच्छा है। मैं एक एग्जांपल भी दूंगा, अभी चार दिन पहले की बात है, क्लाइंट थे सऊदी में काम करते हैं। नॉर्मली उनका सीन ऐसा है, उनके साथ में लाइक कुछ फ्रॉड हो गया होगा forex ब्रोकर की तरफ से, टोटल उनको ट्वेंटी एट लाख रुपीस का प्रोडक्ट प्रॉफिट बना। बनने के बाद में फाइनल उनका जो पांच लाख था ना, जो इनिशियल अमाउंट, वो भी चला गया। क्यों? ब्रोकर की तरफ से कुछ गड़बड़ हुई। अभी उनकी कंडीशन ऐसी है बेचारों की, वो कह रहे हैं भाई मैं फिफ्टी प्लस हूँ। मैं उनको सिंपल सी बात इतनी बोली, सर वो पैसा शुक्र बनाओ ऊपर वाले का, वो पैसा आपका था। सोचो बैंक का लोन का होता, किसी से उधार लेके दिया होता तो आपकी बढ़िया वाली बैंड बच जाती। बंदा नेगेटिव था, तुरंत पॉजिटिव हो गया। क्यों पॉजिटिव हो गया? भाई जैसी चीजें हम सोचते हैं वैसे ही हो जाते हैं। अगर मैं भी रोता रहता मुझे नौकरी नहीं मिली, नौकरी नहीं मिली, तो मैं ये बातें आपसे आज ना कर रहा होता। यही चीज आपके साथ है, कुछ ना कुछ जो नेगेटिव होता है ना उसके पीछे कुछ ना कुछ पॉजिटिव जरूर होता है, बात ध्यान रखो। अगर आप ऑप्शन बाइंग कर करके अभी तक थक चुके हो तो भाई आप पांच लॉट में इसमें ट्राई करके देख लो, अगर नुकसान हो जाए तो बताना। क्यों नुकसान नहीं होगा? रीजन है यार उसके पीछे, मैथ है उसके पीछे, ठीक है। यहाँ पे कोई लाइक भगवान भरोसे जय माता की नहीं हो रहा है कि मुझे रात को सपने में आया था मैं तो option selling करूंगा ना। भगवान की गलती नहीं निकालनी है हमें इसके अंदर कि भगवान आपने हमें रात को आके सपने में बताया नहीं प्रीमियम। भाई भगवान ने आपको ऐसी सहूलियत दे दी कि आप बैठकर यहाँ पे लैपटॉप में video देख रहे हो, फोन में video देख रहे हो, तो थोड़ी सी बुद्धि आप भी यूज करो। खाना तो आप खाते हो ना कि मुझे क्या करना चाहिए, ये खुद का डिसीजन होना चाहिए। सो I wish कि ऑप्शन बाइंग करनी है, option selling करनी है, या फिर forex market में option selling ऑप्शन बाइंग होती नहीं है, इस कॉन्सेप्ट का आंसर आपको प्रॉपरली मिल गया होगा। हम लोग कैसे कर सकते हैं इंडियन मार्केट में रहते हुए हंड्रेड परसेंट लीगल वे में हम लोग option selling भी कर सकते हैं। और option selling में टू थाउजेंड रुपीज पर लॉट लगते हैं यूएसडी आईएनआर के अंदर। आप दस लॉट में करोगे ट्वेंटी थाउजेंड की रिक्वायरमेंट लगेगी, आप सौ लॉट में करोगे तो दो लाख रुपए की रिक्वायरमेंट लगेगी। वो आपकी श्रद्धा, जैसी चाय में चीनी डालोगे चाय वैसी ही मीठी बनने वाली है। वही कॉन्सेप्ट यहाँ पे इंप्लीमेंट होता है। जितने पैसे से इंसान काम करता है उसका वैसा ही रिटर्न निकलता है। अब कोई इंसान वन सीआर के साथ काम करेगा तो महीने के पांच से छह लाख रुपए गिरे से गिरे निकलने तय है। रीजन है उसके पीछे, भाई उसके पीछे उसने पूरा का पूरा यहाँ पे कह सकते हो पैसा लगा रखा है तो पैसा बनेगा ना। आपको सोच रहा है मैं दस हजार से काम करके मैं एक करोड़ कमा लूंगा, भाई ऐसा नहीं होता, आप गलत जगह पर एंट्री कर चुके हो। कॉन्सेप्ट क्लियर करो, मोस्ट इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट होते हैं। जब तक ये कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं होंगे ना कितने से कितना पैसा बनता है। लोग ब्याज पे पैसा लेके आते हैं यार, ब्याज पे पैसा लाके कौन शेयर मार्केट से पैसा कमाता है? ये बहुत ही गंदी चीज हो जाती है। वो चीज अलग है कि किसी की मनी मैनेजमेंट अच्छी है ना, उसने ब्याज पे ले रखा है, मैं उसको नहीं बोलूंगा, बट मैं उनको तो जरूर बोलूंगा जिनके पास में कुछ भी नहीं है, गिरवी रखने के बाद में पैसा लाते हैं और कोशिश करते हैं शेयर मार्केट से पैसा निकालेंगे। मेरे पास बहुत सारी ऐसी कंडीशंस आ चुकी है, मैंने देखी है।
जो बंदा कह सकते हो ऐसी कंडीशन में था कि जो कहता है फ़ोन पे बात करते हुए कि भाई मेरा आत्महत्या करने का मन कर रहा है, देन मैंने मजाक मजाक में बात को टालने के लिए मैंने कहा सर मजाक मजाक में, ताकि वो ज़्यादा सीरियस ना हो जाए, उसको समझाया। समझाने के बाद ये बोला भाई मेरे फ़ोन काटने के बाद तो आत्महत्या मत करना, वरना मुझे उठा लेंगे फ्री ऑफ कॉस्ट मेरे घर से, मैं तो कोई ऐसा काम नहीं कर रहा हूँ ना। ये चीज़ ज़रूरी है। क्यों क्यों आत्महत्या करने का मन कर रहा है? क्योंकि डिसीजन लेते हुए तो सोचा नहीं कि मैं उधार का पैसा ले रहा हूँ, उसको शेयर मार्केट में लगा रहा हूँ, आप इतने बड़े इन्वेस्टर थोड़ा ही ना हो कि आपको बैंक लोन देगा और छोड़ देगा। नहीं, कभी भी शेयर मार्केट में, चाहे आपकी एज देखो अभी 19, 20, छोटी एज वाले ज़्यादा फंस जाते हैं इस ट्रैप के अंदर। प्लीज़ अपने पैसे इकट्ठे करो, कोई दिक्कत की बात नहीं है, कम खा लो, सिंपल सी बात है, बट कभी ब्याज के पैसे से शेयर मार्केट में काम कतई भी मत करना, वरना आपका लुटना बर्बाद होना तय है। ये चीज़ क्लियर कर लीजिएगा। तो आई विश यार ये सारे कॉन्सेप्ट मैंने क्लियर कर दिए होंगे। फिर भी माइंड में किसी के आपके क्वेश्चन है ना, तो ये नंबर है nine eight three seven four eight two eight nine zero. Second number है eight zero seven seven five two one zero four three. इनमें से किसी पे भी आप हाई करके मैसेज कर सकते हो व्हाट्सएप पे, आपको एक बेसिकली डिटेल शेयर कर दी जाएगी। प्लस आपका जो भी क्वेश्चन होगा, मैं या मेरी टीम जब भी अवेलेबल होंगे आपको मैसेज रिप्लाई ज़रूर करेंगे। प्लीज़ व्हाट्सअप करना, कॉल मत करना। एक रात को दो बजे कोई कॉल कर रहा था, आई आवाज़ की यार क्या चल रहा है, ठीक है, तो कॉमन सा कॉन्सेप्ट लगाओ, तो व्हाट्सएप पे ही कॉल करना, व्हाट्सएप पे मैसेज करना। प्लस अगर आप डिस्कॉर्ड सर्वर ज्वाइन करना चाहते हो, डिस्कॉर्ड सर्वर क्या होता है, एक ऐप होता है जिसके अंदर काफ़ी सारी चीज़ें मैं अपडेट करता रहता हूँ। नीचे मैंने उसके डिस्क्रिप्शन में लिंक दी है, पिन कमेंट में लिंक दी है, आप वहाँ पे जाके इजीली उसको ज्वाइन कर सकते हैं। जिसमें कि हम लोग क्या करते हैं, संडे में एक लाइव सेशन रखते हैं। लाइव सेशन मीन्स डायरेक्टली बातें होती हैं जिसके अंदर, तो वो सेशन आप ज्वाइन कर सकते हैं। नीचे मैंने लिंक भी प्रोवाइड किया है। प्लस काफ़ी सारे लोग ऐसे हैं जो forex market में काम कर रहे हैं, इंटरनेशनल मार्केट में, बट वो इंडियन मार्केट में काम करना चाहते हैं, उनको नहीं पता कि कौन से बेस्ट ब्रोकर्स को यूज़ किया जाना चाहिए। मेरे भाई मैंने नीचे एक लिस्ट दी है, तीन ब्रोकर सबसे बेस्ट हैं, उन तीन ब्रोकर के अलावा किसी और में काम करने की कोई ज़रूरत ही नहीं है। नीचे लिंक दी है, जाके चेक करो। अपना अकाउंट ओपन करना चाहते हो अकाउंट ओपन करो और ईजिली काम चालू करो, चाहे पांच लॉट से चालू करो, कोई दिक्कत की बात नहीं है। लर्निंग मोस्ट इंपॉर्टेंट हो जाती है। सो, किसी के माइंड में कोई क्वेश्चन है तो करना क्या है आपको बता दिया मैंने, फिर भी वीडियो के नीचे अच्छा सा कोई कमेंट करना चाहे तो कमेंट कर सकता है। एंड मिलते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट वीडियो के अंदर।